नमस्कार आप देख रहे हैं Mobile News 24 मैं हूनी रज कुमार वक्त हो गया है आज के ताजतरीन खबरों का परधान मंत्री नरेंद मोदी आज बिहार के एक दिवसियत दोरे पर रहेंगे जहां हुए औरंगाबाद और वेगु सराय से बिहार के लोगों को होली के पहले 21,400 करोर रुपए से अधिक की कई विकास परियोजनाओं की सोगात देंगे साथ ही पीम गंगा नदी पर 6 लेन वाले पूल की आधार सिला भी रखेंगे जिसे पटना रिंग रोड के एक हिस्से के रूप में विक्सित किया जाएगा यह पूल देश के सबसे लंबे नदी पूल में से एक होगा आज मधपरदेश से फिर सुरू होगी राहुल गांधी की भारत जोरो नियायातरा जहां मुरैना, ग्वालियर, सिप्पुरी, गुना, राजगर, साजापुर, उज्जैन, धार और रतलाम जिले के छेतरों को कवर करने के बाद भारत जोरो नियायातरा फिर से राजस्थान में इंट्री करेगी 36 गर्विधान सभा के नेता पर्तिपक्ष डॉक्टर चरंदास महंत आज कोरबा के परबास पर रहेंगे जहां वे इंद्रागांधी ओडिटोरियम में साहु संघ द्वारा आयोजित, युबक युबती परिटे सम्मेलन एवं समारी का विवोचन कारक्रम में सामिल होंगे महराष्ट के मुखमंतरी एकना सिंदे ने सरत पवार के डिनर पार्टी में जाने से इंकार कर दिया है बता दें कि वह आज अजित पवार और देवन फर्नविस के साथ वारामती तो जाएंगे लेकिन सरत पवार ने जो सीएम को आज दिनर पर बुलाया था वहां नहीं जाएंगे दोस्तों आगे वरनेस पहले आपसे रिक्वेश्ट है कि अगर आपने अभी तक इस नीज़ को लाईक और कमेंट नहीं किया है तो प्लीज लाईक और कमेंट कर दिजए क्योंकि आपके लाईक और कमेंट का मैं कभ से इंतिजार कर रहा हूँ और जैसा कि आपको पता है कि कमेंट करने वाले लोगों के नाम हम न्यूज के लाश्ट में बताते हैं इसलिए न्यूज को लाश्ट तक जरूर देखिए आज हो सकता है उत्तर परदेश की योगी आधितना सरकार के मंत्री मंडल का विस्तार जहां ख़वर है कि नए मंत्री मंडल में राजभर और आरलडी के विदायक सामिल हो सकते हैं इसके अलावा बीजेपी से भी एक और मंत्री बनाया जा सकता है परदान मंत्री नरेंद मोदी के बिहार दोरे पर विपक्ष की पेनी नजर है जहां राज़द और कॉंग्रेस के नेताओं ने परदान मंत्री से कई सवाल पूछे हैं वहीं जदियू और भाजप्पा ने पलटवार भी किया है उत्तर परदेश के पुर्मुख मंत्री वह समाजवादी पार्टी परमुख अखलेस यादव ने पेपर लीक मामले में सरकार को जिम्मेदार ठहराया उन्होंने आरोप लगाया कि सरकार पेपर लीक करा कर नौजवानों के भविस्च से खिलवार कर रही है बिहार के सुपॉल में एनस सतावन पर बड़ा सरक हाथसा हुआ जहां तिरवेनी गन से नई दिल्ली के लिए जा रही एक बस टोल पलाजा के आगे खड़े ट्रक से टकरा गई इस घटना में टोल पलाजा सुपरवाजर सहित बस के चालक की मौत हो गई जबकि एक दरजन से ज़्यादा यात्री गायल हो गए है वहीं सभी यात्रियों को पास के होस्पिटल में एडमिर कराया गया है दिल्ली सरकार में वितमंत्री आतिसी ने सुक्रवार को दिल्ली विधान सभा में दिल्ली का 2023-24 का आर्थिक सर्वेक्षन पेस किया उन्होंने वताया कि बीते दो साल में दिल्ली में पर्ति व्यक्ति आये 22.77 फिजदी बरही है पंजाब में बजट सत्र के पहले दिन कॉंग्रेस पार्टी के विधायकों के हंगामे पर वितमंत्री हरपाल सिंग चीमा ने निसान असाधा उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस ने राजपाल के अभिभासन में रुकावट पैदा करने की कोशिस कर पवित्र सदन का अपमान किया है लोगसभा चुनाव को लेकर हरियाना के डिप्टी सीम और जेजेपी नेता दुस्यन चोटाला ने कहा कि वो सब ही दस लोगसभा सीटों पर अपने परत्यासी उतारेंगे और जल्द ही गटवंधन के साथी दलों के साथ बैठक कर निसकर्स निकाला जाएगा उत्राखन में समाजवादी पार्टी के कारकरता सम्मेलन में लोगसभा चुनाव को लेकर चर्चा हुई जहां परदेश अधक संभू परसाद कोखरियाल ने कहा कि पार्टी हरिद्वार और उद्धम सिंग नगर सीट पर लोगसभा चुनाव लड़ने का दावा पेस करेगी जहारखन के फिल्मकार 37 मुंडा की फिल्म जादू गोडा को इंटरनेशनल यूरेनियम फिल्म फेस्टिवल 2024 में वेस्ट सौर्ट फिक्षन फिल्म के अवार्ड के लिए चुना गया है मद परदेश के सियम मोहन यादव ने कहा है कि आज पीम नरेंद मोधी के नित्रितों में भारत की जीडीपी ग्रोथ अनेग देशों को आश्चा चकित कर रही है दुनिया हमारे तरफ उमीद की नज़रों से देख रही है हिमाचल परदेश के मुखमंतरी सुखविंदर सिंग सुख्षू ने कांगरेस के वागी विधायकों पर जम कर निसाना साधा और कहा कि इंचह काले नागों ने जनता का विश्वास तोर दिया है वही भाजपा पर निसाना साहते हुए कहा कि भाजपा के कुछ साथी सत्ता खोने के बाद वेचेन हो गए है जम्मू कस्मिर के रामवन में हुआ बड़ा हादसा जहां तेल से भरा टंकर खाई में गिर गया इससे टेंकर में आग लग गई वही हादसे में चालक की मौत हो गई है महराष्ट में सिवसेना गुट के मंतरी दादा भुसे और विधायक महेंद्र होरवे के वीच हाथा फाई की खवर आई है जहां इसको लेकर कॉंग्रेसी विधायक कैलास गौरंट्याल ने कहा कि जब दादा जी भुसे ने विधायक को कोहनी मारा तब मैं वहाँ मौझूद था इस तरह की बात लोगतंद्र पर धब्बा है मैं इसकी निंदा करता हूँ सीयम का अपने मंत्रियों पर कोई नियंतरन नहीं है पंग्रेस के राष्टी अध्यक्ष मलिकारजुन खरगे ने गुजरास सरकार के एक रिपोर्ट को लेकर राजसरकार की निंदा की और कहा कि यहां के किसान और गरीब लोग दैनिये जिन्दगी जीने को मजबूर हो रहे हैं इस पर सरकार को ततकाल भ्यान देना चाहिए राजस्थान के मुखमंतरी भजनलाज सर्मा ने कहा है कि राजसरकार योजनाओं, कारकरमों तथा नवाचार को केवल प्रारम भी नहीं करेगी बलकि समय से उन्हें पूरा भी करेगी दोस्तों मैं देख पा रहा हूं का अपमें इस बहुत सारे लोगों ने लाइक और कमेंट भी किया है केसब चन्तिवारी, राजेंदर केलवा, स्पे सिंग, राजे स्रोय, सिल्पिब्बेक बैनरजी, सतीस चोबे, सुनिल कुमार पाथिपाका, करुणा चकबर्ती, उपेंदर सिंग, इस्वर्दिन विसकर्मा, बनवारी लाल स्वामी, बिनोत तिवारी, अंसारी रसीद, तो ये थी आज की तारतरीन खबरें, ऐसे ही खबरों से अपडेट रहने के लिए, चैनल को सब्सक्राइब को दबाईए, वीडियो को लाइक कीजे, और ज्यादा ज्यादा सेयर कीजे, ताकि आप और आपके जानने वाले देश और दुनिया के तमाम खबरों से रह सकें अ और आपके जाप और आपthenें?